एयर कंडीशनर के बारे में काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे वो स्प्लिट एसी हो या फिर विंडो एसी हो, इन्वर्टर हो, कोई भी एयर कंडीशनर सिस्टम हो या फिर रेफ्रिजरेशन यानी कि रेफ्रिजरेटर या फिर डिफ्रीजर, कोई भी सिस्टम हो, काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कंप्रेसर हीटअप हो रहा है, एम्पियर ज़्यादा ले रहा है, एम्पियर कम ले रहा है या फिर कूलिंग नहीं कर रहा है। तो इसके अलग-अलग फॉल्ट होते हैं और बहुत बड़े फॉल्ट नहीं होते हैं। आसानी से आप बहुत ही कम समय में आप समझ पाएंगे, लेकिन उसके लिए आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। कैसे, इसी के बारे में हम बात करेंगे। छोटा सा वीडियो होने वाला है और उससे पहले मैं बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें। जितने भी वीडियो मैं बनाता हूँ ना, इतने डीप में, इतने बारीकी से बताता हूँ मैं, प्रैक्टिकल में कम बताता हूँ, लेकिन देखिए मेरी वीडियो उनके लिए काफ़ी यूज़फुल होता है जो एयर कंडीशनर सिस्टम को देखे हैं कि कौन सा स्पेयर पार्ट कहाँ पे लगा है, तब आप हमारी वीडियो को अच्छे से समझ पाएंगे और अच्छे से मुझे फॉलो करके आप काम कर पाएंगे। कोई भी फॉल्ट हो कैसे आपको फाइंड करना होता है, छोटा सा मैं बताऊंगा। तो चलिए हम बात करते हैं कि कोई भी फॉल्ट हो, जैसे कि कंप्रेसर हीटअप हो रहा है, कूलिंग नहीं कर रहा है, या फिर ब्लोअर से जो इंडोर का इंडोर है वहाँ से हवा ज़्यादा ज़्यादा नहीं फेंक रहा है, बहुत कम, बहुत स्लो फेंक रहा है, तो इसका रीज़न क्या होता है। और आउटडोर में कंप्रेसर हीटअप होकर के बंद हो रहा है, आउटडोर का फ़ैन मोटर नहीं चल रहा है, तो इसके लिए ना सबसे पहले आपको स्टार्टिंग कहाँ से करना होता है। अगर आप बिल्कुल नए फील्ड में हैं तो आप सबसे पहले ये ध्यान दीजिए, न कि आप देखिए ना किस तरह से आपको सीखना है काम को, किस तरह से आपको एक एक करके सीखना है, तब आसानी से आप कम समय में सीख पाएंगे। कैसे? पहले आपको ये नहीं कि आप चलिए कंप्रेसर की वायरिंग करना शुरू कर दें, कैपेसिटर से वायरिंग करना शुरू कर दें या फिर कंप्रेसर रिप्लेसमेंट करना शुरू कर दें, नहीं, पहले ये आपको स्टडी करना है कि कौन सा स्पेयर पार्ट कहाँ पे लगा हुआ है। स्प्लिट एसी हो, विंडो एसी हो, सबसे पहले आप जिसके भी साथ में जा रहे हैं फील्ड पे काम करने के लिए, आप उनसे बल्कि ना समझ पाएँ तो उनसे पूछें बल्कि कि कौन सा स्पेयर पार्ट है, ये सामने जो दिख रहा है कौन सा स्पेयर पार्ट है, इंडोर में कौन-कौन से स्पेयर पार्ट कहाँ पे लगे हुए हैं, इसको समझिए। उसके बाद आउटडोर में कौन से स्पेयर पार्ट कहाँ पे लगे हैं, इसको समझिए। अभी मैं बता दूंगा, इसी वीडियो में बताऊंगा, इतने आसान, इतने आसान लैंग्वेज में, इतने आसान सरल भाषा में बताऊंगा कि आप आसानी से समझ पाएंगे। विंडो एसी में कौन-कौन से स्पेयर पार्ट कहाँ पे लगे हुए हैं, स्प्लिट एसी में, तो इसको समझिए, पहले स्टडी करिए, तभी आप कोई भी फॉल्ट का फाइंड आउट कर पाएंगे। जैसे कि मानिए कि स्प्लिट एसी से हम स्टार्टिंग करते हैं, नॉन इन्वर्टर, इन्वर्टर और नॉन इन्वर्टर थोड़ा सा डिफरेंस होता है। तो नॉन इन्वर्टर की बात करें हम, इंडोर में क्या-क्या लगा होता है, स्प्लिट एसी की जो कि रूम के अंदर जो लगा होता है ना, उसके अंदर कौन-कौन से स्पेयर पार्ट लगे होते हैं।
पहला तो हो गया ब्लोअर मोटर। ब्लोअर मोटर जो कि आप देख सकते हैं, ये होता है ब्लोअर मोटर। उसके साथ में ब्लोअर उसमें कनेक्ट होता है, उसके साथ में शाफ्ट में कनेक्ट होता है ब्लोअर ब्लोअर ये होता है ब्लोअर, इंडोर में लगे होते हैं। पीसीबी, ये होता है पीसीबी जो कि इंडोर में लगा होता है। ये पीसीबी का काम होता है पूरे पूरे सिस्टम को कंट्रोल करना, इसी पीसीबी के हाथ में होता है। यही पीसीबी पूरे सिस्टम को कंट्रोल करता है। ये इंडोर में इतने स्पेयर पार्ट लगे होते हैं, एक फ़िल्टर लगा होता है जो सामने होता है और उसमें दो सेंसर लगे होते हैं, पीसीबी में कनेक्ट होते हैं। ये सारे स्पेयर पार्ट है ना, इंडोर में लगा होता है। और बाकी का जो बॉडी है उसके बारे में बात नहीं करेंगे। बॉडी का क्या है, बॉडी तो प्लास्टिक का फाइबर का बॉडी होता है, तो उस उस बॉडी में सब कुछ लगा होता है, उसमें अटैच होता है। ये हो गया इंडोर में। इंडोर में इतने सारे स्पेयर पार्ट होते हैं। अब हम बात करते हैं आउटडोर में। इस वीडियो को देखने के बाद आसानी से आप समझ पाएंगे कि एसी रिपेयर करना कैसे हम सीख सकते हैं। इंडोर में हो गया। अब हम आउटडोर की बात करते हैं कि आउटडोर में कौन-कौन से स्पेयर पार्ट कहाँ पे लगे होते हैं। एक तो हो गया कंप्रेसर, जो मेन होता है पूरे सिस्टम का, जो मेन होता है ना स्पेयर, ये होता है कंप्रेसर। कंप्रेसर लगा होता है। कंप्रेसर के साथ में एक कैपेसिटर लगा होता है जो कि कैपेसिटर से कनेक्शन किया जाता है कंप्रेसर को, कंप्रेसर को रन करवाने के लिए, स्टार्ट करवाने के लिए कैपेसिटर लगा होता है। आउटडोर फैन मोटर लगा होता है एक, जो कि जो कंडेंसर में जो गर्मी होती है उस गर्मी को निकाल कर बाहर फेंकने के लिए एक कंडेंसर फैन मोटर लगा होता है। और कंडेंसर फैन मोटर में उसमें ब्लेड लगा होता है, जो आप देख सकते हैं फैन, एक ब्लेड लगा होता है उसमें, ताकि गर्मी को पीछे से खींच करके सामने फेंके। ये स्पेयर पार्ट लगे होते हैं। और कुछ एसी में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, एक में हीट पंप लगा होता है, यानी कि फोर वे रिवर्सिंग वाल्व लगा होता है कुछ एसी में, सारे एसी में नहीं लगा होता। जो कूल मोड पर एसी काम करता है सिर्फ कूलिंग, उसमें फोर वे रिवर्सिंग वाल्व नहीं लगा होता है। और बाकी एसी में जो हीट कूल दोनों पे काम करता है उसमें हीट पंप यानी कि फोर वे रिवर्सिंग वाल्व लगा होता है। और बाकी टॉप कवर, फ्रंट कवर ये लगा होता है। और कंडेंसर, कंडेंसर लगा होता है आउटडोर में, जो कि ये जाली आप देख सकते हैं ना, ये होता है कंडेंसर। और इंडोर में कूलिंग कॉइल लगा होता है, जबकि विंडो एसी में दोनों कूलिंग कॉइल और हीटिंग कंडेंसर दोनों एक साथ में होता है। पीछे की साइड में कंडेंसर होता है विंडो एसी में और कूलिंग कॉइल सामने की साइड में होता है। लेकिन स्प्लिट एसी में, स्प्लिट का मतलब यही होता है स्प्लिट यानी कि बंटवारा। आउटडोर का बंटवारा अलग हो जाता है, इंडोर का बंटवारा अलग हो जाता है। इंडोर रूम में लगाया जाता है और आउटडोर जो कि जिसमें कंप्रेसर लगा होता है वो छत के बाहर होता है, क्योंकि वो गर्मी वहाँ से फेंकता है, इसलिए उसे ऊपर लगाया जाता है, रूम के बाहर लगाया जाता है, चाहे दीवार में लगाएं या फिर छत में लगाएं। तो इतने सारे स्पेयर पार्ट होते हैं। अब कौन सा स्पेयर पार्ट ख़राब है इसे कैसे फाइंड करना है, इसके लिए भी आसान सा तरीका होता है। जैसे कि मानिए कंप्रेसर हीटअप हो रहा है, वीडियो छोटा सा मैं बोला हूँ, लंबा हो रहा है, तो इसके लिए मैं दूसरा वीडियो बनाऊँगा।
क्योंकि अगर इसमें मैं फॉल्ट के बारे में बताऊंगा तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा, तो उसके लिए मैं दूसरा वीडियो बताऊंगा। ये पार्ट वन होगा और दूसरा वीडियो पार्ट टू होगा। उसमें मैं फॉल्ट के बारे में, इसमें स्पेयर पार्ट को आप स्टडी कर लीजिए, कौन सा स्पेयर पार्ट कहाँ लगा है, तब आप समझ पाएंगे। दूसरा वीडियो जो बनाऊंगा कि कौन सा स्पेयर पार्ट ख़राब है, कैसे पहचानेंगे, वो भी सामने खड़े होकर के बिना चेक किए आप समझ पाएंगे। तो ये छोटा सा वीडियो था, अब दूसरे पार्ट के लिए आप वेट करिए, उसके लिए मैं दूसरा वीडियो बनाऊंगा काफ़ी डीप में। इस वीडियो में अगर ज्वाइंट कर दूं तो काफ़ी 20 मिनट का वीडियो हो जाएगा, 25 मिनट का हो जाएगा, तो कन्फ्यूजन हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही था। अगले वीडियो में फिर जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ और दूसरे पार्ट के साथ में।